नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे की हैपामर्ज सिरप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, हैपामर्ज सिरप को कैसे लेना चाहिए और हैपामर्ज सिरप की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे की हेपामर्ज सिरप को लेते समय क्या क्या सामधानिया रखनी चाहिए और किन कंडीशन्स में हेपामर्ज सिरप को लेना recommended नहीं होता है हेपामार सिरप का उप्योग लिवर की बिमारियों को ठीक करने के लिए किया जाता है। हेपामार सिरप लिवर में मौझूद विशेले पदार्थों को बाहर निकालती है और लिवर की कार्य प्रणाली को अच्छा बनाती है। हेपामार सिरप का उप्योग जॉंडिस यानी पीलिया होने पर, फैती लिवर होने पर, लिवर में सूजन होने पर, हेपेटाइटिस होने पर, हेपेटिक एंसेफेलोपैथी होने पर और लिवर की पुरानी बीमारियों जैसे सिरोसिस आधी बीमारियों को ठीक करने के लिए ह हेपामर्स सिरप का उप्योग किया जाता है। हेपामर्स सिरप लिवर को मजबूत बनाने के साथ साथ पाचन तंत्र को भी मजबूत बनाती है। और भूप को भी बढ़ाने में मदद करती है। इसके अलावा जो व्यक्ति रोजाना शराब का सेवन करते हैं या ज्यादा मात्रा में शराब का सेवन करते हैं ऐसे व्यक्तियों के लिवर में विशेले पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है जो लिवर के लिए नुकसान दायक हो सकता है और जिसकी वज़से लिवर डैमेज भी हो सकता है। हैपामर्ज सिरप शराब की वजह से लिवर में जमा हुए विशैने पदार्थों को बाहर निकालती है और लिवर को डैमेज होने से रोकती है और लिवर की कार्य प्रणाली को ठीक करने में मदद करती है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडि से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंट व्यक्तियों में हपामर्ज सिरप की वजह से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे उल्टी आना इका मन होना पेट से गैस निकलना, दस्त, कब्ज और पेट में दर्द आधी साइड इफेक्ट्स हेपामर्ज सिरप की वज़र से हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की हेपामर्ज सिरप को कैसे लेना रिक्मेंडेड होता है। हेपामर्ज सिरप को खाना खाने के बाद लेना रिक्मेंडेड होता है। आम तौर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर हेपामर्ज 10 मिलिलीटर सिरप को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन हेपामर्ज सिरप की खुरा, उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको हेपामर्ज सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। और डॉक्टर की सलाह के बिना हेपामर्ज सिरप को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि हेपामर्ज सिरप को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में हेपामर्ज सिरप को लेना रेक्मेंडेड नहीं होता है। किड्नी फैलियर और किड्नी की कोई गंभीर विदियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका हिपामर्ज सिरफ से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं